मेरे नामे शुबह आज की वीडियों बात करने वाले हैं गूगल में बिजिस लिस्टिंग को कैसे आप टैंपररी क्लोज अपडेट कर सकते हैं इसकी वारे में बात करेंगे तो अगर आप भी जाना चाहते कि टैंपररी क्लोज को क्या मतलब होता है और कैसे इसे आप अपने गूगल में बिजिस लिस्टिंग में अपडेट कर सकते हैं और किस सुचेशन में आपको अपने गूगल में बिजिस लिस्टिंग में टैंपररी क्लोज का ओप्शन चूज करना चाहिए वीडियो में ज़रूर अंतर तक बने रहीएगा आपने अभी तक हमारे चैनल को सब सबस्क्राइब नहीं के तो प्लीज सबस्क्राइब करें सबसे पहले हम बात करते हैं कि टैंपररी क्लोज का क्या मतलब होता है जब भी गूगल में बिजिस लिस्टिंग में जाते तो वहां पे आपको टैंपररी क्लोज एक पर्मनेंट क्लोज को ऑप्शन मिलता है लेकिन तो इसलिए अगर आपको लगता है कि आप उस टाइम के लिए सर्विसें नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं फिर आप लीप पे जा रहे हैं आप अपने customer को सर्विसें नहीं सर्व कर सकते तो आप Temporary Close को Option चूज कर सकते हैं तो अब बात आती है कि Temporary Close को Option चूज करने से आपको क्या benefit मिल सकता है आपकी customer को क्या benefit मिल सकता है यह हम बात करेंगे अगर आप अपने गूगल में business listing में temporary close का option चूज करते हैं जब भी customer आपके business area search करेगा तो अगर आपका listing वहां पे शो करेगा और आपसे अगर contact नहीं हो पाएगा customer को लगेगा कि आप सही से services नहीं provide कर रहें तो इससे आपके brand image पर भी effect परता है तो इसलिए जब भी आप कही लीप पे जा रहें या उस टाइम के लिए आप services नहीं provide कर रहें तो आपको अपने गूगल में business listing में temporary close का option update करना चाहिए तो अब हम बात करते कैसे आप temporary close का option चूज कर सकते हैं अपने गूगल में business listing में temporary close को option चूज करने के लिए आपको info पे जाना होगा info पे click करेंगे तो scroll करके नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहां पे आप देख पार होगे mark as temporary closed आपको option चोग कर रहा है अगर आप चाहते हैं कि अपने business को temporary close करना तो आपको इस option पे click करना होगा इस option पे जैसे ही आप click करेंगे temporary close का option आपके customer को display होगा जब भी वो search करेंगे तो इस तरीके से वो समझ जाएंगे कि अभी आप business run नहीं कर रहे कुस time के लिए तो अगर आप temporary close कर देंगे तो बाद में आपको यहां पे reopen का option आपको show करेगा जब भी आप चाहते हैं कि अप अपने business को open करना तो आप reopen के option पे click करके फिरसे अपने business को open कर सकते हैं फिरसे नॉर्मल लिस्टिंग की तरह भी आपका Google में business listing शो करने लगेगा और जब भी customer search करेगा तो आपका business listing search में display होगा तो आई होप आप इस वीडियो से समाझ गयोंगे कि temporary close क्या होता है और किस सेच्वेशन आपको अपनी Google में business listing में temporary close को option चूज करना चाहिए और temporary close को चूज करने से आपको क्या benefit मिल सकता है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज जरूर लाइक क सबसे पहले में thank you so much